हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल ग्रीन लाइव आज मैं आपसे मिलवाती हूँ अपने बहुत ही सुन्दर और प्यारे बीक साइज के अलमेंडा के प्लांट से देखिये फ्रेंड इसकी फ्लावर कितने बड़े-बड़े साइज क्यों होते हैं फ्रेंड हर कोई चाहता ह है कि कम केरी में कौन सा ऐसा प्लांट लगाएं जो भर भर के फूल दे और उसकी सुन्दर अमारी करदन की सुन्दरता को भी बढ़ाएं देखिये फ्रेंड यह है अलमेंडा का प्लांट और इसमें फ्लावरिंग बड़े-बड़े साइज की होती है फ्रेंड इसमें खुस सिल साइस के कटिंग अगर आप लगाईएगा तो आसानी से यह ग्रोग कर जाता है और कटिंग हमेशा चार-पांच लगाईएगा फ्रेंड जिससे की दो-चार सक्सस उसमें हो ही जाता है फ्रेंड अधिक फूल पाने के लिए हमें उपर में से पिंचिंग करते रहना चाह और फिर नए-ने सूट्स में भर-भर के फ्लावरिंग हो यह फरवरी से ले करके नोवंबर तक अच्छी तरह यह फ्लावरिंग करने वाला प्लांट होता है फ्रेंड यह बंच में फ्लावरिंग करने वाला प्लांट होता है देखिए फ्रेंड कितनी सारी कलिया बनी हुई एक करके सब इसमें फिर फ्लावरिंग होगी और यह सब सच्छी बात इसकी होती है फ्रेंड यह खिलने पर दो तीन दिन तक इसी तरह बना हुआ रहता है ऐसे तो हिबिसकस का फ्लावर भी देखने में बहुत खुशूरत होता है फ्लेंड लेकि वह एक दिन से ज़्यादा व बड़े साइज केस के फ्लावर है हवा भी बहुत अच्छी चल रही है जिससे की पतिया हवा का अनंद उठा रहा है देखे फ्रेंड मेरे पास चार तरह के एलमेंडा के प्लांट है एक परपल एक आप यलो कलर को आपको दिखाई हूं एक है बदामी कलर का लेकिन फ्लाव द्लांट है और आसाने से गरो होने वाला प्लांट है यह कि अतैके प्लांट है और इसे कम-से कंप दो-team न वहंते की गाया तव ही इसनमे तरह करेंगे न फ्लावरिंग और ह conception करते हैं या फिर ओनियन पिल्स में किजन वेस्ट हमेसा ही देते रहती हूं इसमें कुछ न कुछ जिससे कि इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है अगर आप इसके टीप की कटिंग करते देएगा फ्रेंड तो यह बुसी बनेगा और आपका छोटा सा ही प्लांट में धेरो फूल आएंगे गम लेके लिए फ्रेंड हमेसा पिंचिंग करते रहना चाहिए जिससे कि वह छोटे ही हैट में अच्छी तरह फ्लावरिंग करें फ्रेंड अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सेयर कीजिएगा और अच्छे अच्छे कॉमेंट करके हमको थेंक यू फ्रेंड हैपी गार्डनिंग बाइबाए